बाद काक्षर लिखिए जैसे ओ के बाद काक्षर यहां लिखना है फिर इसके बाद काक्षर यहां लिखना है इसके बाद काक्षर यहां फिर इसके बाद यहां चो के बाद काक्षर फिर इसके बाद काक्षर ओके इसी तरह से आप लोग इसे बनाई है इसके बाद काक्षर लिखिए जैसे गौग के पहले काक्षर जो होगा इस स्पिस में दो इस स्पिस दिया हुआ है इसमें लिखेंगे गौग के पहले क्या होता है फिर उससे पहले क्या होता है यहां लिखेंगे ठो से पहले क्या होता है वो यहां लिखेंगे फिर उससे पहले यहां लिखेंगे दह से पहले काक्षा यहां यहां तालब स्थिसः पहले काक्षा यहां अब शोड़ के पहले काक्षा यहां इसमें आप लोग लेखें आज के लिए इतना ही गुद बाई